मैं बस एक चीज को समेट रहा हूं कि सबने, किसी ने हास्य कहा, किसी ने वीर रस में कहा, किसी ने श्रृंगार में कहा, तो कविता क्या है? बहुत बड़ा पो-, पोथा लेके आया था, लेकिन अब दो ही पढ़ना है, तो पहले कविता सुनाता हूं, उसके बाद वो माफी मांग तो रहती सुनाता हूं।
स्वागत है, स्वागत स्वागत। हाँ। स्वागत है, पढ़िए।
कविता शब्दों का अद्भुत खेल है।
वाह।
कविता शब्दों का अद्भुत खेल है। कविता बुद्धि का मन से मेल है। कविता शब्दों का अद्भुत खेल है। कविता बुद्धि का मन से मेल है। कविता, कविता कथा है, कथ्य है, कथन है। कविता पन्ने पे उकेरा हुआ वचन है।
वाह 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 वाह
कविता कथा है, कथ्य है, कथन है। कविता पन्ने पे उकेरा हुआ वचन है। कविता काव्य है, संभाव्य है।
वाह।
कविता काव्य है, संभाव्य है। कविता तारक है, प्लाव्य है। और कविता साक्षात भी है, निर्गुण भी है।
है, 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 है।
कविता साक्षात भी है, निर्गुण भी है। कविता अधूरी होकर संपूर्ण भी है।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
कविता अधूरी होकर संपूर्ण भी है। कविता चांद और चकोर का किस्सा है।
है, है।
सुनिएगा, कविता चांद और चकोर का किस्सा है। कविता बूढ़े माँ बाप की रोटी का हिस्सा है।
वाह वाह वाह।
कविता चांद और चकोर का किस्सा है। कविता बूढ़े माँ बाप की रोटी का हिस्सा है। कविता रुदन है, गुस्सा है, हास्य है। कविता रुदन है, गुस्सा है, हास्य है। कविता टीका है, टिप्पणी है, भाष्य है।
भाई वाह।
कविता टीका है, टिप्पणी है, भाष्य है। कविता भूखी है, बेबस है, लाचार है। कविता भूखी है, बेबस है, लाचार है। कविता रोजी रोटी का अनकहा विस्तार है। कविता रोजी रोटी का अनकहा विस्तार है। कविता मदहोश है, मद, मदवाली है। कविता मदहोश है, मदवाली है। कविता सर्द सवेरे चाय की प्याली है।
वाह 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 वाह।
कविता सर्द सवेरे चाय की प्याली है। कविता दोपहर की धूप का पसीना है। कविता बारिश में भीगती हसीना है। कविता बारिश में भीगती हसीना है। कविता सहज है, सौम्य है, सादा है। कविता सहज है, सौम्य है, सादा है। कविता परदेश जाते प्रेमी का वादा है। मतलब हर रंग समेटे हुए है।
वाह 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 वाह।
सुनिएगा, कविता परदेश जाते प्रेमी का वादा है। कविता मनुष्य की बेबसी पर अट्टहास है। कविता मनुष्य की बेबसी पर अट्टहास है। कविता राजनैतिक विद्रूपता का उपहास है। कविता राष्ट्र का, इंसानियत का संदेश है। कविता राष्ट्र का, इंसानियत का संदेश है। कविता आम जन की पीड़ा है, आवेश है। कविता आम जन की पीड़ा है, आवेश है। कविता अट्टालिकाओं पे चढ़ी हुई मशहूर है। कविता अट्टालिकाओं पे चढ़ी हुई मशहूर है। कविता दो जून की रोटी को मरता मजदूर है।
वाह।
कविता दो जून की रोटी को मरता मजदूर है। कविता चिंगारी में आग का आभास है।
दमदार भाई, कविता चिंगारी में आग का आभास है।
कविता चिंगारी का आभास है।
कविता रक्त से सींचा हुआ इतिहास है।
वाह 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 वाह।
कविता रक्त से सींचा हुआ इतिहास है। कविता भौम है, पाताल है, आकाश है।
आह,
कविता भौम है, पाताल है, आकाश है। कविता अंधी गली में ज्ञान का प्रकाश है।
बहुत अच्छे।
कविता अंधी गली में ज्ञान का प्रकाश है। कविता साहस है, दुस्साहस है, विरोध है। कविता साहस है, दुस्साहस है, विरोध है। कविता प्रेम का सत्य का अनुरोध है।
क्या बात है।
हर रूप रंग समेटने की कोशिश किया हूं। कविता प्रेम का सत्य का अनुरोध है। कविता व्याकुलता से गुजरती हुई क्रांति शांति है।
आह,
कविता व्याकुलता से गुजरती हुई शांति है। कविता रद्दो बदल की सुनहरी क्रांति है। कविता मां ने सजो कर रखा खिलौना है। कविता मां ने सजो कर रखा खिलौना है। कविता सधे हुए हाथों में नवयौवना है।
वाह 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 वाह।
कविता सधे हुए हाथों में नवयौवना है।
क्या बात है, क्या बात।
कविता पद्य में परमिता की धात्री है।
वाह।
कविता पद्य में परमिता की धात्री है। कविता युग के संकल्प की निर्मात्री है। और आखिरी दो लाइन है। कविता खेत है, खलिहान है, हरियाली है।
आह,
कविता खेत है, खलिहान है, हरियाली है। कविता बिना अस्त्र देश की रखवाली है।
वाह।
कविता बिना अस्त्र देश की रखवाली है। और वो रचना सुना रहा हूं जिसको सुनाने का मुझको आदेश हुआ है।
स्वागत है।
और ये बहुत ही, अब जो बच्चे हैं बहुत ही गंभीर श्रोता बच्चे हैं, तो इसलिए सुनाने की हिम्मत जुटा पा रहा हूँ। और बहुत लंबी भूमिका नहीं बनाऊंगा, बस ये कि यहाँ जो आए दिन बलात्कार होते रहते हैं उस पर जो घटिया पुरुष मानसिकता की सोच है उसको दर्शाता हूँ कि आप कहते थे कि उसके तंग कपड़े थे, छोटे कपड़े थे, इसलिए उसके साथ ऐसा हो गया। ये बहुत ही एक घटिया मानसिकता है। तीन साल की बच्ची का आप रेप कर देते हैं, उसमें कौन सी आपको कामुकता नजर आ जाती है? उसी पे है, सुनिएगा, मन से सुनिएगा और आखिरी में बस इस कविता को आशीर्वाद दीजिएगा। वो माफी मांग तो रही थी, वो माफी मांग तो रही थी उस गलती के लिए जो उसके हिस्से की थी ही नहीं। वो माफी मांग तो रही थी उस गलती के लिए जो उसके हिस्से की थी ही नहीं। फिर भी ना सुना उसके नम इसरार को, फिर भी ना सुना उसके नम इसरार को जो खुद में सिमटे हुए मांग रही थी तुमसे खुद का स्वाभिमान।
है है। आह,
फिर भी ना सुना उसके नम इसरार को जो खुद में सिमटे हुए मांग रही थी तुमसे खुद का स्वाभिमान। कभी अपनी हथेलियों से अपने सीने को छुपाते हुए, कभी अपने घुटने में अपने पूरे बदन को धसाते हुए।
वाह।
वो चरित्र उतर आना चाहिए। कभी अपनी हथेलियों से अपने सीने को छुपाते हुए, कभी अपने घुटने में अपने पूरे बदन को धसाते हुए अपने असमत की इस्तदा करती, अपने असमत की इस्तदा करती, फिर भी तुम्हारी पापी नजरों में उतर आए लहू को ना दिखा उसका मासूम सा चेहरा।
क्या बात है। वाह।
फिर भी तुम्हारी पापी नजरों में उतर आए लहू को ना दिखा उसका मासूम सा चेहरा। बिल्कुल वैसा ही जैसा खिला है तुम्हारे घर में भी खिलखिलाता चेहरा।
क्या बात है, वाह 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 वाह।
बिल्कुल वैसा ही जैसा खिला है तुम्हारे घर में भी खिलखिलाता चेहरा। फिर क्यों रौंद दिया उसकी आत्मा को, क्यों चीर दिया उसके जिस्म को?
वाह।
फिर क्यों रौंद दिया उसकी आत्मा को, क्यों चीर दिया उसके जिस्म को, क्यों बना दिया उस मासूम को अखबारों की सुर्खियां और चौराहों की चटपटी खबर? क्यों बना दिया उस बस कुछ दिन बातें होती हैं, फिर आए दिन कोई अगली घटना, अगली घटना, तो फिर क्यों बना दिया उस मासूम को अखबारों की सुर्खियां और चौराहों की चटपटी खबर?
स्वागत।
सिर्फ इसलिए कि वो भी खुल के हंसना चाहती थी, सिर्फ इसलिए कि वो भी खुल के हंसना चाहती थी और रंग बिरंगे कपड़े पहन तितली सा उड़ना चाहती थी और तुम्हारी काली दुनिया में कुछ रंग अपने मन का भरना चाहती थी, तुम्हारी काली दुनिया में कुछ रंग अपने मन का भरना चाहती थी।
वाह वाह वाह।
वो माफी मांग तो रही थी उस गलती के लिए जो उसके हिस्से की थी ही नहीं। धन्यवाद।